नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। अब पटना और रांची से उड़कर आइए बाबा धाम। जी हाँ दोस्तों, देवघर से एक बड़ी खुशखबरी आ रही है कि इंडिगो ने यहाँ से रांची और पटना की कनेक्टिविटी कर दी है और आपको पूरी डिटेल पता लगेगी किस तरह से यहाँ से फ़्लाइट की बुकिंग भी शुरू कर दी गई है। तो आपको बता दें कि दिल्ली से फ़्लाइट यहाँ से ऑपरेट हो रही थी देवघर से, लेकिन अब पटना और रांची से भी आप जा सकते हैं देवघर। और इंडिगो की देवघर से पटना और रांची की बुकिंग स्टार्ट हो गई है। और ये जानकारी निशिकांत दुबे जो गोंडा गोड्डा के सांसद हैं उन्होंने दी है। उन्होंने कहा कि 26 और 27 मार्च से आखिरकार इंडिगो की देवघर से रांची व पटना के लिए हवाई सेवा प्रारंभ हो रही है और इसके लिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शुक्रिया भी अदा किया है। और साथ ही साथ उन्होंने जो बुकिंग की डिटेल भी इसमें दी है, जिसमें देवघर से पटना दिखाई दे रहा है, ये 26 मार्च का है और 26 मार्च को देवघर से पटना के बीच फ़्लाइट है। देवघर से सवा ग्यारह बजे और पटना सवा बारह बजे। टोटल इसकी जो जर्नी है वो एक घंटे में पूरी हो जाएगी। इसके अलावा देवघर से रांची की बात करें तो इंडिगो की ये 27 मार्च से बुकिंग शुरू है, जिसमें कि साफ साफ दिखाई दे रहा है कि देवघर से शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट पर फ्लाइट है और रांची ये पहुंचा देगी पाँच बजकर चालीस मिनट और ये टोटल जो ड्यूरेशन है वो पचपन मिनट का होगा। तो देवघर से रांची कनेक्टिविटी मिल गई, देवघर से पटना कनेक्टिविटी मिल रही है। तो देवघर जहां बाबा धाम की नगरी है, जहां जाने के लिए श्रद्धालु वहां जाते हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा तोहफा इस होली पर मिल रहा है। और इंडिगो ने एक बहुत शानदार शुरुआत यहाँ से कर दी है। और आपको हमने डिटेल, इसकी डिटेल हमने ऐप पर भी जा कर के देखी तो उसमें भी दिखा रहा है कि सत्ताईस मार्च से देवघर से रांची के लिए फ़्लाइट शुरू हो रही है और इसका किराया जो रखा गया दो हज़ार एक सौ चौरासी। इसके अलावा जो अगले दिन 28 तारीख का हालांकि सर्च किया उसमें नो फ्लाइट अवेलेबल दिखा रहा है, यानी अल्टरनेट डे पर ये अवेलेबल है। अट्ठाईस को नहीं है लेकिन उनतीस को फिर आपको मिलेगी, दो हज़ार एक सौ चौरासी रेट दिखा रहा है उनतीस तारीख। तो एक दिन गैप करके देवघर से रांची के लिए है और इसके साथ साथ एक दिन गैप करके पटना के लिए भी कनेक्टिविटी देवघर से दी जा रही है। तो अभी फ़िलहाल रेगुलर फ़्लाइट रोज़ाना नहीं होगी, लेकिन अभी गैप करके दी गई है। और डिमांड अगर ज़्यादा हुई, लोगों की आवाजाही अगर ज़्यादा हुई, तो हो सकता है कि ये डेली फ़्लाइट भी हो जाए। तो जो राजधानी, झारखंड की राजधानी से जो कनेक्टिविटी देवघर की चाह रहे थे उनको ये मिल गया है और देवघर के आसपास के लोग अब रांची उड़ करके जा सकते हैं और आ सकते हैं। साथ ही पटना से भी कनेक्टिविटी हो रही है, जिससे कि पटना बिहार की राजधानी से भी कनेक्शन देवघर का हो रहा है। तो इससे ये होगा कि अब यहाँ जाना आना आसान हो जाएगा, अल्टरनेट डे पे ही सही, लेकिन यहाँ जाना आना आसान हो जाएगा। और ये जो जो मंशा थी सरकार की कि इस इस इसे वर्ल्ड मैप पर लाया जाए, एविएशन जो यहाँ से शुरुआत हुई उसकी जो उसमें कामयाबी अब होती हुई दिखाई दे रही है और धीरे धीरे जो है यहाँ से विस्तार हो रहा है उड़ान का। ये एक अच्छी अच्छी चीज़ सामने आ रही है और आने वाले दिनों में हालांकि यहाँ पर और भी कनेक्शन और भी डेस्टिनेशंस के जुड़ने की यहाँ पर उम्मीद की जा रही है और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में यहाँ पर और भी जगहों से यहाँ से जुड़ाव देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अब देखते दरभंगा रॉक्स। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।